एवरीवन, स्वागत है आप सभी का doubtnut live पे। तो चलिए हम आज के अपने दूसरे लेक्चर पे हैं। आप सभी कैसे हैं? सबसे पहले बताइए मुझे कि सभी का क्या हाल चाल है। गुड इवनिंग, नमस्ते सभी को, हाय हाय आयुष। तो चलिए मुझे बताइए कि कल का लेक्चर कुछ याद रहा आपको, कुछ समझ में आया आपको? फटाफट से मुझे कमेंट्स में बताइए कि चीजें याद हैं या एक बार थोड़ा सा रिवीजन कराने की जरूरत है। सबसे पहली बात तो ये, और घर रात में पढ़ाई करी थी इसके बारे में या नहीं पढ़ी, नहीं पढ़ाई करी थी, जल्दी से पहले ये भी बताइए कि क्या सिनेरियो है, अपन उसके अकॉर्डिंग आगे की क्लास फॉरवर्ड करेंगे। याद नहीं है तो एक बार थोड़ा रिवीजन करेंगे फिर आगे की क्लास पे जाएंगे, नहीं याद है तो अपन एकदम नया टॉपिक शुरू करेंगे। आई बात समझ में? तो चलिए फटाफट से बताइए क्या सिनेरियो है आपका, क्या कर रहे हैं, बुक्स खोल ली हैं या नहीं खोली हैं। फटाफट से सबसे पहले अपनी NCERT बुक जो है वो ओपन कर लीजिए। आज अपन क्या पढ़ने वाले हैं, French Revolution and the idea of nation. तो फ्रेंच रिवॉल्यूशन के बारे में हम ये सारी चीजें पढ़ेंगे, तो इसमें ज्यादा टेंशन लेने की बात नहीं है। ये सबसे वन ऑफ द ईजीएस्ट और इम्पोर्टेंट टॉपिक है। ईजीएस्ट क्यों है, सबसे आसान क्यों है ये टॉपिक? क्योंकि हम नाइन्थ क्लास में पूरा एक चैप्टर पढ़ के आए हैं इस फ्रेंच रिवॉल्यूशन पे, तो ज्यादा स्ट्रगल ही नहीं लेना अपने को इस पे, अपने को बस पुरानी चीजें रिवाइज करनी है। अब यार मैम पिछले क्लास की बात कौन याद रखता है, मुझे कल ने पापा ने क्या बोला था वो याद नहीं है, आप क्या बात कर रहे हो। तो बेटा कोई लोड नहीं है, अपन थोड़ा थोड़ा रिवीजन भी करेंगे। जिन्हें याद है बहुत अच्छी बात है, जिन्हें नहीं याद है कोई टेंशन मत लो, तुम्हारे लिए ही ये क्लास है, बस इस बात को ध्यान में रख लो। आई बात समझ में? चलिए तो सबसे पहले अपनी NCERT ओपन करें और NCERT के साथ जो आप नोट्स बना रहे हैं, सबसे पहली बात एक और बात बताना चाहूंगी कि कॉपी बना लो। सबसे पहली बात तो कि भाई हमें ये चैप्टर करना है, हमें ये चैप्टर में मैम जैसे जैसे पढ़ाएगी वैसे वैसे नोट्स लिखते हुए चलने हैं। तो क्या होगा, दो नोट्स क्या होते हैं बेसिकली थोड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखते हुए चलने हैं। तो खुद की राइटिंग में जब लिखोगे ना तो थोड़ा ज्यादा याद रहेगा, याद करने की जो कैपेसिटी है वो ज्यादा अच्छी रह जाएगी। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो होंगे उन्हें स्टार मार्क कर लेना। मैं आपको नोट्स प्रोवाइड करूंगी, उसमें आपको कोई दिक्कत ही नहीं है, बट अपनी राइटिंग में भी लिखो। जो पढ़ते पढ़ते लिखोगे ना तो थोड़ा जो याद करने की पावर है हमेशा अच्छी रहेगी और हम एक स्टेप दूसरों से आगे रहेंगे। रिवीजन करते चलेंगे, मैं कुछ नहीं कह रही आपसे रिवीजन के लिए, बस ये जो एक घंटे की अपनी 45 मिनट्स की जो क्लास चलती है, जब वो फिनिश हो जाती है अगले दिन एक बार सुबह उठ के <coughs> नजर डाल लो कि भाई हमने ये पढ़ा था क्लास में। तो ऐसा क्या क्या होगा, क्योंकि अगर आप दोबारा से आप क्लास में बैठोगे ना तो फिर आपको इतना याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको पता है हाँ मैंने ये पढ़ा है, इसके आगे अपन ये काम करेंगे। हेलो एवरीवन, तो चलो शुरू करते हैं कि भाई क्या हो रहा है। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि आज की क्लास में हमारा पढ़ने का टॉपिक क्या है, क्या पढ़ने वाले हैं। The French Revolution. French Revolution में एक फोटो देख रहे हो अभी आप, ये है स्टॉर्मिंग ऑफ बेस्टील। क्या की ये इमेज है? स्टॉर्मिंग of Bastille. Storming मतलब तोड़ देना, मतलब उसके ऊपर धावा बोल देना। और बेस्टील क्या था? बेस्टील थी फ्रांस की, जो फ्रांस है वहां की प्रिजन। बेस्टील क्या थी? वहां की प्रिजन थी जो फोर्ट जैसी है, और इस पे लोगों ने, ये आप फोटो देख रहे होंगे, लोगों ने इस पे अटैक कर रखा है, इसको तोड़ रहे हैं, इसके पत्थर पत्थर सब गिरा रहे हैं। आई बात समझ में? तो हेलो एवरीवन, वापस से मैं हूँ इधर। देखिए, चलो सबसे पहले आज हम शुरू करते हैं NCERT, निकाल लीजिए अपनी। तो आज हम जो चैप्टर शुरू कर रहे हैं, हम अपना चैप्टर का दूसरा पार्ट शुरू करेंगे। दूसरा पार्ट कहाँ से शुरू करेंगे? अभी तक आपने क्या पढ़ा था? हमने कल एक पेंटिंग के बारे में पढ़ा था जो कि फ्रेडरिक शॉर्यू वर्जन था। बेटा क्लास वापस से स्टार्ट हो गई है, कोई आ, थोड़े टेक्निकल ग्लिच आते हैं, कोई बात नहीं। आवाज आ रही है सभी को मेरी? फटाफट से देखिए, फटाफट से मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको मेरी आवाज आ पा रही है। ठीक है, जल्दी से कमेंट्स में बताइए कि आपको आवाज आ रही है, मैं जो पढ़ा रही हूँ आपको सुनाई आ रहा है। ठीक है, तो चलिए अब देखते हैं कि क्ला, क्लास में हमें आज पढ़ना क्या है, क्लास कहाँ से शुरू करनी है। तो मैं क्लास के जब बारे में आपको बता रही थी तो क्लास के बारे में मैं आपको ये कह रही थी कि आज हम शुरू करेंगे फ्रेंच रिवॉल्यूशन से। जिनको आवाज नहीं आ रही थी तो उनके लिए मैं दोबारा से ये चीज बता देती हूँ कि अपने को क्या करना है। फ्रेंच रिवॉल्यूशन बहुत इजी, सबसे इजी और इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा अपना। इंपॉर्टेंट क्यों? क्योंकि जो रिवॉल्यूशन की शुरुआत हुई थी ना, वो सिर्फ यहीं से हुई थी। जो भी शुरुआत हुई थी हमारी रिवॉल्यूशन की, जितने भी वर्ल्ड में रिवॉल्यूशन आए, अपना नेशनलिज्म आया, वो कहाँ से शुरू हुआ? अपना फ्रेंच से शुरू हुआ। सबसे पहले फ्रांस से आया, उसके बाद जो है सारी क्रांतियां हुई विश्व विश्व के अलग अलग देशों में। ठीक है, अब इसके बाद क्या हुआ कि हमें क्या देखना है, फ्रेंच रिवॉल्यूशन का सबसे बड़ा फायदा क्या है। इस टॉपिक को मैंने इजी क्यों बोला कि बेटा कि इजी करने, इजी इसलिए बोला, हमने नाइन्थ क्लास में पूरा टॉपिक एक चैप्टर की फॉर्म में पढ़ा है, इतना डिटेल से पढ़ा है कि भाई अपन इस पे ज्यादा फोकस ना भी करेंगे ना, मैं आपको जैसे जैसे रिवाइज करवाऊंगी ना, मैं अगले स्टेप पे भी नहीं आऊंगी, आप मुझसे पहले बताने लगोगे। और चलो नहीं भी याद रहा तो कोई गल नहीं यार, मुझे भी कल क्या बोला था, कल मेरे को पापा ने क्या बोला था मुझे भी याद नहीं रहता। तो क्लास थी तो बहुत बड़ी फ्रांस की क्रांति थी, कोई बात नहीं, मैं हूँ इसीलिए हूं कि ये सारी चीजें रिवाइज करवा के आपके मार्क्स लेके आए, वो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ठीक है, तो सबसे पहले इस फोटो को देखो, ये फोटो है, ये क्या की फोटो है, कुछ याद आ रहा है? नाइन्थ क्लास जब शुरू करी थी तो नाइन्थ क्लास में पहले ही पेज पे जो है ये एक चैप्टर शुरू करते ये फोटो लगी हुई थी हमारी। ये जो है बहुत से लोग हैं और एक ये महल जैसा किला जैसा है, किले की तरफ जा रहे हैं और वहां पे मतलब तोड़फोड़ मचा रहे हैं। तो यही थी storming of Bastille. Storming of Bastille क्या होता है? स्टॉर्मिंग मतलब तोड़ना, बेस्टील मतलब बेस्टील जो थी वहां की फ्रांस की जो पेरिस में प्रिजन थी, उसको लोग तोड़ रहे हैं, उस पर अटैक कर रहे हैं। तो यहीं से तो था वो सब शुरू हुआ था, from where it all begins.
जहां पे भी पूरे वर्ल्ड में जहां पे भी क्रांतियां आई हैं वो सब यहीं से शुरू हुई थी। एक स्टॉर्मिंग ऑफ बेस्टील से सारे वर्ल्ड के अंदर रिवॉल्यूशंस आने शुरू हो गए थे। आ रही है बात समझ में? ठीक है, चलिए अब देखते हैं कि आज हमें पढ़ना क्या क्या है। फ्रेंच फ्रेंच रिवॉल्यूशन, जब भाई अब आप बोलोगे यार मैम एक तो नाइन्थ क्लास में भी पढ़ा दिया, जब दोनों साल पढ़ाना था तो किसी एक साल पढ़ा के खत्म करते, बार बार इतना क्यों पढ़ाया जा रहा है और सेम चीज पढ़ाई जा रही है। तो बेटा जब हम लोग फ्रेंच रिवॉल्यूशन नाइन्थ क्लास में इसलिए पढ़ाया गया था ताकि आपका बेस बन जाए, आपको पता चल जाए कि रिवॉल्यूशन क्या होते हैं, वर्ल्ड में कैसे रिवॉल्यूशन आए। तो इसके बाद अपन आगे शुरू करेंगे कि चलो इसके बाद देखेंगे कि फ्रेंच रिवॉल्यूशन हुआ क्या और टॉपिक क्या है हमारा। NCERT का जो हमारा मेन ब्लू कलर की लाइन से जो टॉपिक लिखा रहता है, the French Revolution and idea of nation. तो फ्रेंच रिवॉल्यूशन के बारे में पढ़ेंगे और आइडिया ऑफ नेशन क्या होता है। आइडिया ऑफ नेशन होता है कि जो नेशन कंसेप्ट मैंने आपको बताया था कल, नेशन और नेशनलिज्म, उसमें तो कोई डाउट नहीं रहा है ना आपको। तो नेशन और नेशनलिज्म का जो कंसेप्ट मैंने आपको बताया था उसमें क्या हुआ था, वहीं से आइडिया आया नेशन का। अब हम देखेंगे कि भाई फ्रांस के जो लोग हैं उनके दिमाग में नेशन बनाने के सबके अपने अपने तरीके होते हैं। जैसे नेशनलिज्म की मैंने कल आपको दो डेफिनेशन बताई थी। वर्षा वेरी वेरी गुड, आपका होमवर्क मैं देख सकती हूँ, दैट्स वेरी गुड। जो भी होमवर्क करके लाए हैं सभी के लिए जोरदार क्लैपिंग एक बार, क्योंकि भाई होमवर्क को जिसने कर लिया उसने अपने वन वन मार्क्स और टू टू मार्क्स वाले जो क्वेश्चन है, थ्री मार्क्स वाले जो क्वेश्चन हैं उनके लिए तैयारी कर ली है। वेरी गुड, ठीक है। तो हाँ बेस्टील जो है जेल है, वेरी गुड, सभी को पता है। इसका मतलब कुछ रिवॉल्यूशन मतलब हसन होता है क्रांति, क्रांति मतलब आंदोलन, कुछ चेंज लेके आना। रिवॉल्यूशन जब भी आता है तो एक चेंज आता है। रिवॉल्यूशन वर्ड ना एक छोटा वर्ड मत समझो इसे, इसे बहुत बड़ा वर्ड समझो कि भाई क्या कहते हैं, जो रिवॉल्यूशन होता है तब होता है। रिवॉल्यूशन कब होता है? जब आप किसी चीज से परेशान हो और उसे परेशान करने के बाद, उस चीज से परेशान दुखी होने के बाद एक बदलाव लेके आ रहे हो। अब बदलाव लेके आओगे तो छोटा मोटा बदलाव, अब ऐसा नहीं होता कि भाई एक मम्मी ने डांट दिया परेशान है तो हम कुछ बदलाव लेके आएंगे तो वो रिवोल्यूशन हो जाएगा। नहीं, बहुत बड़े लेवल पे, बहुत बड़े लेवल पे जो चीज होगी कि भाई पूरे देश में हिला दे, वो रिवोल्यूशन होता है। आई बात समझ में? तो रिवोल्यूशन ये चीज होती है हसन, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो अब हम पढ़ेंगे कि आइडिया ऑफ नेशन। अब तक हमने नेशन की डेफिनेशन पढ़ी, मैंने आपको दो तरह से नेशनलिज्म की डेफिनेशन समझाई, फिर हमने रेनन की बात समझी थी कल की व्हाट इज नेशन. उन्होंने हमें तीन चार पॉइंट्स बताए थे कि भाई ये वाला काम करोगे तो भी नेशन है और ये वाला दूसरा काम करोगे तो भी नेशन है। तो नेशन होते क्या हैं, तो वो चीज मैं आपको समझाऊंगी कि भाई अब फ्रांस के लोगों के मन में जो था नेशन की क्या डेफिनेशन थी, उनके हिसाब से उनका नेशन कैसे बना, नेशन मतलब राष्ट्र, देश कैसे बना, ठीक है। तो ये चीज सबसे पहले शुरू करते हैं। The first clear expression of nationalism came with the idea of, जो पहला जो पहला क्लियर एक्सप्रेशन था नेशनलिज्म का वो कहां से आया? वो आया फ्रेंच रिवॉल्यूशन से। अब फ्रेंच रिवॉल्यूशन कब शुरू हुआ, कहां से शुरू हुआ, फटाफट से मुझे बताओ कि आपको कोई भी आइडिया है फ्रेंच रिवॉल्यूशन कहां से शुरू हुआ? फ्रेंच रिवॉल्यूशन पेरिस में 1789 में जब स्टॉर्मिंग ऑफ बैस्टील हो रही थी वहीं से शुरू हुआ। जो 1789 में स्टार्ट हुआ तब से जो है फ्रेंच रिवॉल्यूशन की स्टार्टिंग हुई। Came with 1789, important date, one important date. आज की क्लास की जो पहली इंपॉर्टेंट डेट है वो ये है। तो स्टार मार्क कर लो, कॉपी में स्टार मार्क करके लिख लो कि फ्रेंच रिवॉल्यूशन की स्टार्टिंग कहाँ से हुई, मतलब कब से स्टार्टिंग हुई, that is 1789 से। आई बात समझ में? चलिए, तो उसके बाद है जैसे ही फ्रेंच रिवॉल्यूशन आया ना, तो फ्रेंच रिवॉल्यूशन का मेन फोकस किस पे था, क्या चीज हुई क्या नहीं हुई। तो फ्रेंच रिवॉल्यूशन का मेन फोकस रहा हमारा कि जो आइडिया था, पॉलिटिकल और कॉन्स्टिट्यूशनल जो आइडिया थे वो सब एकदम से चेंज हो गए। जैसे रिवॉल्यूशन आया ना बेटा, मतलब कि वो जैसी क्रांति हुई, लोगों ने सरकार के विरुद्ध अपनी आवाज उठाई कि भाई अब जो सरकार, मतलब वो वहां का जो राजा था लुई सिक्सटीन, तो उस राजा के खिलाफ जब अपनी आवाज उठाई ना, तब उसने बोला कि भाई, तब लोगों को लगा, जैसे ही लोगों ने आवाज उठाई लोगों को लगा अब हमें अपने थॉट्स बदलने पड़ेंगे, जैसा चलता आया है वैसा बिल्कुल भी नहीं होगा। ठीक है, <coughs> आई बात समझ में? चलिए, और क्या लिखा है इसमें, the political and constitutional changes came in the wake of French Revolution which led to transfer of sovereignty to the monarchy from the to a body of French citizen. Sovereignty क्या होता है, कल भी बताया था, फटाफट से बताओ, मैं लिख रही हूँ, मेरे लिखने से पहले आप बताओगे कि सोवरेनिटी क्या होता है। जो राजशाही होती है, या फिर हिंदी में इसे राजशाही कहते हैं, या फिर जो राजा का जो शासन होता है sovereignty, that is sovereignty. Sovereignty से किस पे आया? मोनार्की पे। मोनार्की क्या था? जो वंशवाद तानाशाह वाला जो शासन था वो वाला था, ठीक है। इसके बाद कहां से आया? वहां से आया फ्रेंच रिपब्लिक पे। रिपब्लिक यानी कॉन्स्टिट्यूशन पे। कैसे आया? मतलब हमने अब अब वापस से ना नाइन्थ क्लास में चलते हैं, ये चीजें एक बार कोई स्लाइड को भूल जाओ, बिल्कुल मत देखो, जो मैं बात कह रही हूँ वहां पे सुनना, ठीक है। तो अपन शुरू से शुरू करेंगे। जब हमने फ्रेंच रिवॉल्यूशन शुरू किया था, तो जब हमने फ्रेंच रिवॉल्यूशन शुरू किया था तो अब हमने क्या करा था, सबसे पहले क्या हुआ था, हम पढ़ रहे थे कि स्टॉर्मिंग हो रही है बेस्टील की। उसके बाद हो रहा है कि हमने वहां के राजा के बारे में पढ़ा था कि राजा जो है वो वहां पे बहुत अत्याचार करता था, बहुत ज्यादा टैक्स लगाया करता था, ये सारी चीजें किया करता था, ठीक है। अब राजा के बाद अपन ने क्या देखा कि राजा को हराने के लिए लोगों ने क्या करा, नेशनल असेंबली बनाई। जो थर्ड स्टेट के लोग थे, जो थर्ड तीन कैटेगरी हुआ करती थी, first state, second state, third state. तो जो थर्ड स्टेट के लोग थे उन्होंने क्या करा, क्या बनाया, नेशनल असेंबली बनाई कि भाई अब अपना ग्रुप बनाएंगे हम, तब तक कोई काम नहीं करेंगे जब तक हमें भी स्टेट जनरल में हमारी मांगे पूरी ना हो। अब स्टेट जनरल क्या है? स्टेट जनरल वो है जहां पे आप, जैसे अपना पार्लियामेंट होता है ना, संसद का भवन होता है, वैसे ही वहां पे स्टेट जनरल हुआ करता था। रेडी? आपको क्या नहीं समझ आ रहा है बेटा? What you are not able to understand, just tell me in the comment कि आपको क्या समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। बाकी अब चलो वापस से करते हैं कि हमने क्या करा कि उन्होंने स्टेट जनरल के ऊपर बात आई तो स्टेट जनरल उन्होंने बोला जब हमारी मांग पूरी होगी तभी हम करेंगे, ठीक है भाई। तो अब इसके बाद उन्होंने क्या करा कि इन्होंने अपना रिवॉल्यूशन लाया, राजा जैकोबिन्स क्लब बना यहाँ पे, जो इंपॉर्टेंट टर्म थी जैकोबिन्स क्लब, जिसका लीडर कौन था, रॉबस्पेरी, ठीक है। उसने क्या करा, पहले कॉन्स्टिट्यूशन आया, कॉन्स्टिट्यूशन मोनार्की भी आई वहां पे, नेशनल असेंबली जब बनी उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशन आया, रिपब्लिक जैसा वर्ड सुना है, गणराज्य आया, संविधान आया कि भाई तीन अलग अलग होंगे, <coughs> एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव और जुडिशरी तीनों अलग अलग होंगे, ये सारी चीजें आई, ठीक है। अब इसके बाद क्या हुआ कि ये सब हुआ, इसके बाद फ्रांस में क्या आया कि भाई जब रॉबस्पेरी आया तो उसने क्या करा, डिक्टेटरशिप काइंड ऑफ चलाई। उसने बोला, उसने क्या करा, सबको इक्वालिटी पे तो रखा पर जो भी उसके अगेंस्ट जाता था उसको वो मार देता था। यही स्टोरी पढ़ रहे थे। इसके बाद क्या आया कि डायरेक्टरी बनी पांच लोगों की, पढ़ी थी ये वाली स्टोरी कि पांच रॉबस्पेरी को उन लोगों ने मारा, फिर उसके बाद डायरेक्टरी बनाई पांच लोगों की, फिर हमारे नेपोलियन अंकल आए, फिर उनको भी लोग, वो भी क्या थे, आर्मी डिक्टेटरशिप लेके आए। तो ये था अपना नाइन्थ क्लास का फ्रेंच रिवोल्यूशन। तो इसी से रिलेटेड है भाई कि उसके बाद फाइनली जाके वो था कि वहां पे सिटीजन को वोटिंग राइट आए कि भाई सिटीजन अपनी गवर्नमेंट चूज कर सकते हैं। आई बात समझ में? तो चलिए यही लाइन ये कह रही है कि बच्चों कि जैसे ही फ्रेंच रिवोल्यूशन आया ना तो वहां पे पॉलिटिकल और कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस जो थे वो सबसे पहले आए। पॉलिटिकल मतलब राजनीतिक, कॉन्स्टिट्यूशन मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल मतलब संवैधानिक, मतलब जो संविधान में चेंज थे, संविधान मतलब जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, जो ऐसी ऐसी जगह या ऐसी बुक जिसपे सारे लॉज लिखे जाते हैं। पॉइंट टू रिपीट कर दो। पॉइंट टू बेटा मैं वही समझा रही हूँ। पॉइंट टू क्या कहता है कि <coughs> पॉइंट टू कहता है कि पॉइंट टू में ये कह रहा है कि जैसे फ्रेंच रिवोल्यूशन आया ना तो फ्रेंच रिवोल्यूशन में ये सारे चेंजेस आए कि भाई फ्रेंच रिवोल्यूशन के आते ही, तो फ्रेंच रिवोल्यूशन जो था, फ्रेंच रिवोल्यूशन के आने से लोगों का माइंडसेट चेंज हुआ, पॉलिटिक्स में आने के तरीके चेंज हुए उनका, उन, कैसे चेंज हुए, पॉलिटिक्स कहाँ से आती है, सॉवरेनिटी से आती है। सॉवरेनिटी से जब एक मिनट, सवेरेनिटी से क्या होगा, पॉलिटिक्स कहाँ से आई? सबसे पहले शुरुआत हुई थी सवेरेनिटी से, मतलब जो राजा के पास जिसकी सा, सारी पावर होती है, ऐसा पर्सन जिसके पास सारी पावर होती है। फिर आई मोनार्की पे, मोनार्की से कहाँ से आई? To the body of French citizen. To the body of French citizen मतलब क्या है कि वहां के लोगों के शरीर का मतलब नहीं है, मतलब कि वहां की जो गवर्नमेंट है उसको कौन चूज करेगा, वहां के लोग चूज करेंगे। आई बात समझ में? कि जैसे अभी अपन अपने नेता चूज कर पा रहे हैं ना, वैसे ही फाइनली जब कॉन्स्टिट्यूशन आया, जब वहां पे ये पॉलिटिकल चेंजेस आए, तो वहां पे फाइनली कंक्लूजन क्या निकला कि तानाशाह और जो राजशाही शासन था, मतलब जो राजाओं का वंशवाद वाला शासन चल रहा था, चा-, ता-, बहुत गंदा सा शासन चल रहा था, वो सब चेंज होके लोगों को पावर मिली कि आप वोट कर सकते हो और आप अपना नेता खुद चुन सकते हो। आया second point clear? Second point clear हुआ सभी को? <coughs> बेटा disadvantage of French revolution, disadvantage of French revolution ये है कि बेसिकली एक कंट्री है, कभी वो आजाद हो गई, वो सबसे पहले जो मतलब उसने अपने आप में रिपब्लिक ले लिया, तो क्या होगा कि उसने बोला कि अब मैं आग-, आगे पढ़ोगे आप, फ्रांस की आर्मी को क्या लगा जैसा हमारे साथ हुआ है हम यूरोप में सारे देशों के साथ करेंगे, तो कहीं पे वो अब डिसएडवांटेज में क्या है, आप NCERT में एक इमेज भी देखोगे, जो फ्रेंच आर्मी थी वो जगह जगह यूरोप के और कंट्रीज में गई, वहां पे भी उन्होंने ये सारे फैसिलिटी, ये सारे आंदोलन किए, बट क्या करा वहां के लोगों के साथ जबरदस्ती करी, वहां पे टैक्स ज्यादा लगाए, तो ये सारी चीजें उसका डिसइम्पैक्ट थी, क्योंकि वहां फ्रेंच आर्मी में एक पावर आ गई थी कि भाई हम सुपीरियर है, तो वो वाली डिसएडवांटेज आप यहाँ पे लिख सकते हो। तो तीसरा पॉइंट है अपना, तीसरा पॉइंट कहता है कि जो ली सिटोयन था और ली पैट्री, यहाँ पे क्या आएगा, ली सिटोयन और ली पैट्री। दोबारा से स्प-, मैं स्पेलिंग लिख रही हूँ और दोबारा अच्छे से देखिएगा और इसकी स्पेलिंग अच्छे से याद रखिएगा क्योंकि ये एग्जाम में इंपॉर्टेंटली आता है हमारे पास। तो ली सिटोयन क्या था, सबसे पहले ली पैट्री और ली सिटोयन। ली पैट्री होता है अपना फादरलैंड। ये फिल इन द ब्लैंक्स इसीलिए छोड़े गए हैं ताकि आप अच्छे से इनमें हाईलाइट होकर समझ सको कि ली पैट्री क्या था, अपना फादरलैंड था, ठीक है। इसके बाद ली सिटोयन क्या था, ली सिटोयन था सिटीजन। आई बात समझ में? तो जब जैसे ही फ्रेंच रिवॉल्यूशन आया ना, तो वहां के लोगों ने बोला कि भाई हमें सबको इक्वालिटी देनी है। इक्वल मोनार्की होता है अभी अखिलेश कि राजशाही शासन, तानाशाह शासन, मतलब किसी एक के पास सुपर पावर होना, किसी एक के पास ही डिसीजन लेने की पावर होना। आई बात समझ में? अब इसके बाद है कि चलिए आगे देखते हैं फटाफट से। ली पेट्री क्या होता है, जैसे ही उन्होंने बोला कि भाई सबको इक्वालिटी देनी है, अब इक्वालिटी कैसे दे सकते हो, सबको बराबर कैसे कहोगे, भाई आप कैसे बताओगे कि हमारे सारे, हमारे देश के सारे लोग बराबर हैं? तो सबसे पहले आप उनको एक नाम दोगे। क्या नाम दोगे? ली सिटोयन। ली सिटोयन मतलब सिटीजन। ली सिटोयन यहाँ पे फ्रेंच टर्म है, फ्रेंच में बोला जाता है। सभी लोगों को इक्वल करने के लिए उन्होंने क्या बोला, सबको एक ही नाम से बोला जाएगा, डैट इज ली सिटोयन। आई बात समझ में? इसके बाद है ली पैट्रे। ली पैट्रे क्या होता है? फादरहुड। फादरहुड मतलब जैसे भारत हमारी माता है, हम माँ बोलते हैं, हम भारत देश को क्या कंसिडर करते हैं? माँ कंसिडर करते हैं। तो माँ के बाद इस, इस, इसीलिए उसने बोला कि उन्होंने क्या करा, जो फ्रेंच को है, जो फ्रेंच नेशन है, उन्होंने उसको अपने पिता के समान माना कि ये जो देश है ये हमारे पिता के समान है। और ये हमारा सब, अभी जैसे मैंने समझाया कि सबकी नेशन की इमेज अलग-अलग है, कि सबके लिए देश की जो डेफिनेशन है कि नेशन कैसा होना चाहिए अलग-अलग है। तो जैसे हमारे लिए भारत माँ होती है, उनके लिए जो फ्रेंच उनका जो देश था वो उनके फादर के समान था। आई बात समझ में कि जो फ्रेंच जो आइडिया था ली पेट्री का फादरहुड, फादरहुड के समान था। तो उन्होंने फोकस किया कि अगर किसी भी कम्युनिटी को इकट्ठा करके रखना है, किसी भी कम्युनिटी को इकट्ठा करना है, united community enjoying the equal rights under constitution. उन्होंने बोला जब हम अपनी कम्युनिटी को, हमारे लोगों को कैसे इकट्ठा करके रखेंगे, तो उन्होंने कॉमन टर्म्स निकाली, ली सिटोयन एंड ली पेट्री। कोई भी डाउट इस पॉइंट में दोबारा बता दूंगी, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं। The state general was elected by the body of active citizens and renamed as National Assembly. यहाँ पे आएगा नेशनल असेंबली, ठीक है। जो स्टेट, जो स्टे, स्टेट जनरल थी उसको क्या नाम दिया गया? एक्टिव सिटीजन्स कौन से हुए? जब देखो अब यहाँ पे वापस से नाइन्थ क्लास रिवाइज हो रही है कि भाई जब स्टेट जनरल की डिमांड हुई थी, स्टेट जनरल बनाई गई थी, तो उसको क्या नाम दिया गया? नेशनल असेंबली नाम दिया गया। और नेशनल असेंबली को किसने चूज किया? दो तरह के सिटीजन हुए थे, एक्टिव सिटीजन और पैसिव सिटीजन। एक्टिव सिटीजन वो लो-, वो आदमी आते थे उसके अंदर जो कि टैक्स दिया करते थे अपनी तीन दिन की सैलरी के बराबर। पैसिव सिटीजन कौन से होते थे? वो औरत, वो बच्चे और वो लोग जो कि टैक्स नहीं दे पाते थे। तो अब की बार अब की बार जो असेंबली थी, वहां का जो पार्लियामेंट था या स्टेट जनरल थी, वो किस बिहाफ पे चुनी गई? एक्टिव, उसको पूरा एक्टिव सिटीजन ने चूज किया और उसको नाम क्या दिया गया? नेशनल असेंबली। अब क्या हुआ, रिवॉल्यूशनरी ने क्या डिसाइड किया कि भाई हम क्या करेंगे, क्या करेंगे? रिवॉल्यूशनरी ने बोला कि भाई जो हमारे देश में हुआ है, जो मिशन से हमने क्रांति लाई है, हम इसे अपने तक नहीं रखेंगे, हम दुनिया के हर कोने में, यूरोप के हर कोने में लेके जाएंगे। आई बात समझ में? बेटा रेड पेन दिख नहीं रहा है आपको, क्या नहीं दिख रहा है आप मुझे ये बताइए, मैं कलर चेंज कर लेती हूँ, कोई इशू नहीं है, येलो कलर से लिख लेते हैं अपन, ठीक है। चलिए, स्टेट मतलब होता है बेटा, जैसे स्टेट मतलब आप स्टेट लगा लो या फिर एक पार्लियामेंट टाइप होता है, पार्लियामेंट लगा लो उसे, ठीक है।
चलिए क्विज खेलते हैं। सबसे पहले क्विज का अपना पहला सवाल है, nationalism which emerge as a force in the late nineteen century. मतलब नेशनलिज्म एक फोर्स की तरह आई थी नाइनटीन सेंचुरी में, पर नेशनलिज्म का मतलब क्या है? कल ही नेशनलिज्म का मतलब समझाया है, इसीलिए मैंने आपको ये क्वेश्चन रखा कि भाई नेशनलिज्म का मतलब क्या है। फटाफट से मुझे आंसर बताइए इसका कि नेशनलिज्म आपने अगर रिवीजन किया है तो इजीली आप इसका आंसर दे दोगे। जल्दी से बताइए। चलिए तो इसका आंसर देखते हैं हम। नेशनलिज्म वर्ड का मतलब क्या समझाया था? Strong devotion for own country, history and culture. Own country मतलब अपनी कंट्री, अपने हिस्ट्री, अपने पास्ट और अपने कल्चर के लिए बहुत तगड़ी, जो बहुत स्ट्रॉन्ग जोर की भक्ति होना, उसमें आस्था होना, उस पर भरोसा होना, दैट इज नेशनलिज्म। क्योंकि बाकी ऑप्शन देखो, strong devotion for own country without appreciation of other country, भाई ऐसा नहीं होता नेशनलिज्म। दूसरा ऑप्शन कह रहा है कि strong love for own country and hatred for other country. ऐसा थोड़ी कहा गया है कि अपनी कंट्री से प्यार करो बाकी कंट्री से नफरत करो, ये तो कभी नेशनलिज्म में नहीं बताया गया, तो ये भी ऑप्शन गलत हो गया। इसके बाद लिया हो गया equally devotion for the all countries of world. नहीं, नेशनलिज्म की डेफिनेशन क्या बताई थी? अपनी कंट्री को सबसे ऊपर मानना, ठीक है, अपनी कंट्री के लिए वो लव और प्राइड होना, कि वो प्राइड होना जिससे लगे कि हमारी कंट्री ही सबसे ऊपर है। तो ये तीनों ऑप्शन रॉन्ग हो जाते हैं। जो करेक्ट ऑप्शन होता है that is A, strong devotion for one's own country and its history and its culture. ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। आगे क्या कह रहा है कि अब नेशन की बात आई तो यहाँ पे आता है the idea of nation. Nation का आइडिया कैसे आया? फ्रांस वाले लोगों ने, जो फ्रांस के लोग थे, उन्होंने क्या बोला, क्या स्टेप्स लिए कि भाई हम इस तरीके से अपना एक देश बनाएंगे। जो रिवॉल्यूशनरीज थे, रिवॉल्यूशनरीज कौन थे? रिवॉल्यूशनरीज थे कि जिन्होंने आंदोलन किया था। आंदोलन किया था, कैसे किया था वो समझाती हूँ चलो आपको। तो उन्होंने आंदोलन किया, आंदोलन करने के बाद उन्होंने बोला कि भाई अब हमें कुछ कुछ स्टेप्स लेने पड़ेंगे, कुछ कुछ स्टेप्स लेने पड़ेंगे। कैसे स्टेप्स लेने पड़ेंगे? स्टेप लेने पड़ेंगे कि भाई ताकि हमारे देश की एक पहचान रहे। यहां से एक चीज निकल के आती है, यहां से क्या चीज निकल के आती है? Collective belongings, the sense of collective belonging. ठीक है, आई बात समझ में? ये टर्म जो है आप इस चैप्टर में भी पढ़ोगे, नेशनलिज्म इन इंडिया वाले चैप्टर में भी पढ़ोगे, पूरा एक टॉपिक है। तो सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंग्स का मतलब क्या होता है, दोबारा लिख देती हूँ यहाँ पे। सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंग्स मतलब होता है अपनेपन का एहसास होना, जो चीज हमारी है उसका एहसास होना। तो ये कैसे होगा, आपको कैसे लगेगा कि ये देश हमारा है, कैसे आप पहचानोगे कि ये देश हमारा है, कैसे आपके अंदर फीलिंग आएगी? अब फीलिंग कैसे आ सकती है? देखो, जैसे ही कभी भी 15 अगस्त या कहीं पे भी आप एकदम से वंदे मातरम सुनने लगते हो तो एकदम से हम अटेंशन में आ जाते हैं, हमारे कानों में वो ब-, बजने लगता है, कहीं पे भी बजेगा, अगर फॉरेन में भी ये बज रहा है तो अपन पता लगा लेंगे कि ये हमारा है, ये इंडिया का जो है सॉन्ग है, ठीक है। कहीं पे भी नेशनल एंथम बजता है, चाहे मूवी हॉल में ही जाते हैं, जैसे ही नेशनल एंथम बजता है हम सब खड़े हो जाते हैं, स्ट्रेट खड़े हो जाते हैं। क्यों होते हैं बेटा? क्योंकि हम उसे रेस्पेक्ट करते हैं। और रिस्पेक्ट किसकी करते हैं? अपनी चीजों की, क्योंकि ये हमारी है, हमारे देश की है। तो वही आइडिया जो था रिवॉल्यूशनरीज ने बोला कि भाई ऐसा कुछ करना पड़ेगा कि जिससे लोगों को रियलाइज हो कि ये देश तुम्हारा है, तुम इस देश की पहचान हो। अब कैसे पहचानोगे अपने आप को? उन्होंने सबसे पहले रॉयल फ्लैग को हटा के एक नया फ्लैग लाए, tri colour flag. Tri colour flag, जैसे हमारा ट्राई कलर फ्लैग है ना कि मतलब तीन कलर होते हैं, वैसे ही इनका ट्राई कलर फ्लैग था ये, ब्लू व्हाइट एंड रेड, ये इनका ट्राई कलर फ्लैग था, ठीक है। अब इसके बाद है new hymns were composed, oaths were taken. Hymns मतलब होता है भजन या फिर वीर गाथा वाले लोकगीत जो होते हैं, मतलब कि नए नए ऐसे गीत गाए गए, जैसे हमने पढ़ा था ना वहां पे नेशनल एंथम आया मर्सिले, तो वैसा ही यहाँ पे हुआ कि भाई नए नए गीत आए गए जिससे उनको बताया गया कि आपके लोगों ने आपके लिए ये ये बलिदान दिया है। ओथ्स मतलब शपथ ली गई, शपथ ली गई कि भाई हम अपने देश के प्रति जो है, देश के प्रति जो है बहुत वफादार रहेंगे। क्या कहते हैं, यही होगा देश के नेशनल एंथम रॉन्ग बेटा, क्या नेशनल एंथम मर्सिलिस नहीं था वहां का, मर्सिले नहीं था वहां का, यही तो था नेशनल एंथम, ठीक है। अब इसके बाद है ma'am become of collective identity, nation states were created. नहीं बेटा, नेशन स्टेट क्रिएट हुए तब उन्हें रियलाइज हुआ कि हमें एक अपनी आइडेंटिटी रखनी चाहिए। तब अब देखते हैं कि भाई हिम्स मतलब होता है अविनाश, अविन, अविनाश जो हिम्स मतलब होता है डैट इज भजन, हिंदी में बोले तो भजन, और यहाँ पे बोले जिस कंटेक्स्ट में लिया गया भजन में क्या होता है, भक्ति होती है। तो वैसे ही यहाँ पे जो भक्ति की गई थी किसकी की गई थी, जो नए नए जो रिवोल्यूशनरीज थे, जिन लोगों ने उनके पीछे अपनी कुर्बानियां दी थी, जिन लोगों ने रिवोल्यूशन लेके आया था, उनके लिए लिए गए थे ये, ठीक है। ओथ्स वर टेकन मतलब शपथ ली गई थी, शपथ लिया, शपथ ली गई थी, शपथ, शपथ मतलब कसम लेना, हम कहते हैं ना प्लेज लेते हैं सुबह सुबह जब स्कूल जाते हैं, India is my country, all Indians are my brothers and sister, वैसी वाली शपथ ली गई थी। इनकी अपनी अपनी शपथ होगी, ठीक है।
<coughs> उसके बाद शहीदों को याद करा गया, शहीदों के नाम लिखे गए। हम यही बोलते हैं जैसे हमारा कारगिल के युद्ध में जितने भी शहीद हुए थे, तो आप कभी कारगिल घूमने जाओगे तो वहां पे उस युद्ध में शहीद हुए हर एक मार्टियर, मतलब हर एक जवान का जो है नाम लिखा हुआ है, वहां पे उनका मेंशन किया गया है कि भाई ये इस टाइम पे शहीद हुए थे, तो ये श्रद्धांजलि देना होता है, तो वो यहाँ पे किया गया ताकि लोगों को याद रहे कि इनकी इस आजादी के पीछे कितने लोगों ने कुर्बानियां दी हैं। आई बात समझ में? क्या समझ नहीं आया? प्लीज बेटा मुझे कमेंट्स में बताओ कि समझ में क्या नहीं आया है आपको, ठीक है। Centralise administrative system was put in place. Administrative system क्या होता है? एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम होता है प्रशासनिक व्यवस्था। ओथ मतलब होता है शपथ लेना। गौरव, ओथ मतलब होता है शपथ लेना कि मैं प्रतिज्ञा करता हूं कि अपने देश के लिए अपना हमेशा सदैव हित में रहूंगा, ठीक है। इसके बाद होता है रिपीट क्या करना है ऋषभ, मुझे ये बताओ, जो भी रिपीट करना है कमेंट में बताओ कि आपको रिपीट क्या करना है, ठीक है। मार्टियर्स मतलब होता है जो शहीद हो गए हैं, जिसने बलिदान दे दिया है, जो जवान शहीद। हाँ बिल्कुल स्क्रीनशॉट ले लो बेटा, कोई दिक्कत नहीं है इस चीज की, स्क्रीनशॉट ले लो। मार्टियर्स मतलब होता है कि शहीद होना, जो लड़ाई करते हुए देश के लिए शहीद हो गए, ठीक है। सेकंड पॉइंट, सेकंड पॉइंट वही बता रही हूँ कि नए नए भजन बनाए गए, शपथ ली गई। मार्टियर्स फिर कमोरेटेड, कमोरेटेड मतलब होता है कि भाई उनको याद रखने के लिए अलग अलग तरीके उनके जो वो नहीं बनाते थे, स्टैचू टाइप बना देते कि स्टैचू बना दिए, किसी जगह के ऊपर नाम रख दिया कि ताकि लोग उन्हें हमेशा याद करते रहें। आई बात समझ में? इसके बाद है थर्ड पॉइंट है अपना, a centralise administrative system was put in place. Centralise administrative system क्या होता है? सेंट्रलाइज एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम होता है कि एक पूरा एडमिनिस्ट्रेटिव मतलब समझो हिंदी में प्रशासनिक व्यवस्था, मतलब कि प्रशासनिक व्यवस्था में कौन आ गया कि भाई पहले क्या होता था, राजा के ऊपर होती थी सारी बात, सारी पावर राजा के पास, बट अब की बार क्या हुआ, जो पावर आई वो आई लोगों के हाथ में। लोगों ने जैसे हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट बनती है वैसे ही लोगों ने कवर लोगों ने जो है गवर्नमेंट बनाई, ठीक है। Uniform laws for the all the citizens were formulated. Uniform laws मतलब होता है बेटा सभी के लिए एक समान लॉ बनाए गए। पहले क्या सिनेरियो था कि भाई अब पहले राजा था, नोबल क्लास थे, तो उनको क्या मिलता था कि भाई उन्हें प्रिविलेज मिल जाता था, उन्हें क्या मिलता था कि भाई ये राजा है तो इसे सजा नहीं मिलेगी, चाहे कुछ भी कर ले। अभी नोबल क्लास वाले हैं तो इन्हें कम सजा मिलेगी। तो भाई अब ऐसा नहीं था, नहीं था। अब उन्होंने क्या बोला, उन्होंने बोला कि चाहे कोई भी हो, राजा हो, कोई छोटा भी लोग हो, या फिर कोई भी एक्स वाई जेड कोई भी सिटीजन हो फ्रांस का, सबके लिए जो लॉ है इक्वल है। मतलब ऑफिशियली उन्होंने इक्वल कर दिया था कि भाई चाहे कुछ भी हो जाए सभी के लिए जो लॉ है वो इक्वल है। आई बात समझ में?
कोई डाउट इस चीज में? उसके बाद है internal custom duties were abolished. Internal custom duties होती है जो टैक्सेस होते थे, कस्टम ड्यूटीज जो होती है, टैक्स लगता है जो सामानों पे, वो सारी जो ड्यूटीज थी उन्हें खत्म कर दिया गया। चलिए एक बार डाउट्स देख लेते हैं आपके डाउट्स क्या है भाई, क्या डाउट्स हैं आपके? जब ये डिसीजन लिया गया था तब फ्रांस में फ्रीडम था। हाँ बेटा, फ्रीडम के बाद ही तो ये सारी चीजें बताई गई थी। बेटा परेशान नहीं लग रही हूँ, गर्मी लग रही है बहुत जोर से, ठीक है। चलिए उसके बाद है कि और क्या डाउट्स हैं आपके? जब डिसीजन, हाँ ये कता, बता दिया मैंने आपको। इसके बाद है कि ट्राई कलर का फ्लैग किस बेसिस पे रखा, ट्राई कलर का जो कलर है वो किस बेसिस पे रखा गया था? बेटा दैट्स ट्राई कलर का जो कलर है वो जो बेसिस था उनका कोई बेसिस नहीं था, उनका ये बेसिस था कि आपने एक फोटो देखी होगी फ्रांस में जो एक लेडी थी वो एक ऐसे कैप लेके बैठी हुई है जिसके हाथ में कैप है ब्लू कलर की। तो ये जो कलर्स हैं, जैसे हमारे पास जो केसरिया कलर है बहुत स्ट्रांग रहने का प्रतीक होता है, व्हाइट कलर जो है शांति का प्रतीक होता है, तो व्हाइट कलर यहाँ पे भी शांति का था। रेड जो होता है उनको क्रांति की याद दिलाता है कि भाई क्रांति जो होती है, खून जो बहता है, दैट्स अ थिंग, ठीक है। Which group of people sacrifice a lot in French Revolution? Ambika, सबसे ज्यादा सेक्रीफाइस जो हुआ था बेसिकली थर्ड ग्रुप जो होता है, जो कॉमनर्स का ग्रुप था, उन्हीं के लिए हुआ था, ठीक है। कॉमनर्स का ग्रुप क्योंकि परेशान तो वही थे ना, जो क्लर्जी थे और जो नोबेलिटी मतलब फर्स्ट स्टेट और सेकंड स्टेट वाले लोग थे, उन्हें तो हमेशा से ही फायदा मिल रहा था, तो इसलिए जो थर्ड ग्रुप था उन्होंने सबसे ज्यादा सेक्रीफाइस किया था। आई बात समझ में? अब देखते हैं आगे, ठीक है। Internal custom duties and dues were abolished. सारे ड्यूज जो थे वो, अब ड्यूज मतलब होता है बकाया, पुराना जो बकाया चल रहा होता है ना अपना, जो कि उधार चल रहा होता है, वो सब अबॉलिश्ड मतलब खत्म कर दिए गए, ठीक है भाई। अब तक जितना भी था भाई, तुम्हारा जो भी टैक्स चल रहा था, तुम्हारा जो भी उधार चल रहा था, वो सब खत्म हो गया, ठीक है। इसके बाद uniform system of weights and measures were adopted. Uniform system of weights and measures क्या होता है कि पहले क्या होता था कि किसी ने बोल दिया ये एक किलो का पत्थर है, भाई मान लिया इसे एक किलो का पत्थर, कहीं दूसरी जगह पे गए तो वहां पे बोला नहीं हम तो इसे एक किलो का पत्थर नहीं मानते, ये एक किलो से कम का है। तो वो एक अलग अलग सिस्टम था मेजर करने का। तो भाई जब ये सब हुआ तो इसके बाद जो थे एक समान जो स्टैंडर्ड सिस्टम होते हैं, जैसे अपन एक किलो का बाट देखते हैं ना, चाहे अपन कहीं पे भी चले जाए इंडिया में, वो जो बाट होता है वो एक किलो का एज इट इज ही रहेगा ना, चाहे कहीं पे भी चले जाएं। तो वैसा वाला सिस्टम, कोई भी सामान तोलने के लिए वैसा वाला सिस्टम उन्होंने ले लिया। थर्ड पॉइंट नहीं आया बेटा। Third point centralise administrative system. Centralise administrative system होता है कि, कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट बनती है उसके पास पावर आई। गवर्नमेंट में कौन लोग गए? अपने ही लोग गए। पलक आपको समझ में क्या नहीं आ रहा है, आप एक बार लिखोगे तो अभी मैं आपको समझा दूंगी क्या समझ में नहीं आया है, ठीक है।
तो मुझे टॉपिक लिख के बताइए कि आपको समझ में क्या नहीं आया है, ठीक है। सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम जब हुआ तो फ्रीडम नहीं था। हाँ बेटा, फ्रीडम नहीं कह रही हूँ मैं आपको, ये कह रही हूँ कि भाई जो पावर थी वो गवर्नमेंट के साथ में आई और गवर्नमेंट को किसने चूज किया, लोगों ने चूज किया, ठीक है बेटा। हम मतलब होता है भजन, दोबारा से समझा रही हूँ, हम मतलब होता है भजन, ठीक है। उसके बाद है सिक्स पॉइंट अपना क्या कह रहा है, French was consider as common language. जितनी भी सारी भाषाएं थी उन सबको हटा के एक कॉमन लैंग्वेज अपनाई गई। क्या अपनाई गई? फ्रेंच, फ्रेंच लैंग्वेज। अब कॉमन लैंग्वेज के पीछे क्या रीजन था कि भाई देखो अपने लोग मिलेंगे तो अपनी भाषा में बात करेंगे। कभी आपने दो सिंधियों को बात करते हुए सुना है? हमेशा सिंधी में बात करेंगे। दो गुजराती कहीं पे भी मिलेंगे, ट्रेन में भी मिलेंगे तो वो कभी हिंदी में बात नहीं करते, वो किस में बात करते हैं? गुजराती में बात करते हैं। द रीजन इज दैट उन्हें उससे अपनापन लगता है, वो चीज अपनी होती है। तो इसीलिए उन्होंने बोला कि भाई हमें क्या करना है, हमें करना है कि अपने जो लोग हैं, हमारे जो लोग हैं उनको एक कॉमन लैंग्वेज दो, वही लैंग्वेज जो है हमारी वर्ल्ड में पहचानी जाएगी, ऑफिशियल लैंग्वेज बनेगी। तो पेरिस में किस लैंग्वेज में बात करनी शुरू करी गई? बात करनी शुरू करी गई फ्रेंच में, और लिखना भी शुरू करा गया फ्रेंच के अंदर। यही चीज थी। आई बात समझ में? चलिए आगे चलते हैं, अगली स्लाइड पे पहुंचते हैं। क्या है अगली स्लाइड? कहती है setting up of Jacobins club. Jacobin club जो था उसका सेटिंग अप हुआ। जैकोबिन्स क्लब कौन था? मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था। जैकोबिन क्लब जो थे, जैकोबिन क्लब को फाउंड किसने किया था? रॉबस्पेरी ने। रॉबस्पेरी ने क्या किया था? ये वो क्लब था जो कि सरकार के अगेंस्ट गया था कि भाई अब हमें क्या चाहिए, हमें इक्वालिटी चाहिए, सारे लॉ सबको वोटिंग राइट देने हैं, ये सारी बातें उन्होंने करी थी। तो स्टूडेंट्स जो थे और जो कि पढ़े लिखे मेंबर थे मिडिल क्लास फैमिली के, अब जैकोबिन्स क्लब में लोग कौन से आए? कभी भी देखना जितने भी क्लब सेटल हुए ना, हमेशा जो थे <coughs> एक कॉमन लोग ही आए, क्योंकि जिनको अच्छे ऑलरेडी फैसिलिटी मिली हुई है वो गवर्नमेंट के अगेंस्ट कभी नहीं जाएंगे। भाई जिसका, जिसको ऑलरेडी फैसिलिटी मिली हुई वो क्यों जाएगा, ठीक है। तो इसने यहाँ पे क्या हुआ, सेटिंग अप हुई जैकोबियंस क्लब की। और जैकोबियंस क्लब में कौन कौन, उनका एम क्या था? उनका एम था कि जहाँ पे भी किंग का रूल है, जिस भी कंट्री में राजशाही शासन है, तानाशाही है, जबरदस्ती जो रा, राजा है वो राज कर रहा है, वो एंड करवाना और वहां पे क्या लेके आना, रिपब्लिक, गणराज्य लेके आना, वो जैकोबिन्स क्लब का मेन एम बन गया था। तो यहाँ से आपका वन मार्क्स में, वन लाइनर में या टू मार्क्स में आ सकता है कि भाई जैकोबिन क्लब का क्या रोल, मतलब एम क्या था, उनका एम क्या था, to establish republic in their country by ending the king's rule. उनका मेन एम बन गया था कि हमारे राज्य में, हमारा जो देश है वहां पर किंग का पूरी तरीके से जो राज है वो खत्म करवाना। अब इन्होंने क्या करा, इन्होंने अपने कैंपेन्स चलाए। कैंपेन्स मतलब होता है कि अपने मूवमेंट्स चलाए भाई, जगह जगह जाके लोगों को बताया इसके बारे में, अलग अलग एक्टिविटीज करी, लोगों को पढ़ाया सुनाया, जो सुन जो पढ़ नहीं सकते थे ना उनको पोस्टर लगाए कि भाई ये हमारी, हमें रिवॉल्यूशन चाहिए, ये वाली चीजें उन्होंने कराई। फिफ्थ पॉइंट रिपीट करना है बेटा। फिफ्थ पॉइंट कौन सा पॉइंट, पिछला वाला फिफ्थ पॉइंट देख लेते हैं एक बार। फिफ्थ पॉइंट, फिफ्थ पॉइंट क्या है? Internal custom duties and dues were abolished. भाई जो इंटरनल कस्टम ड्यूटीज मैंने आपको बताई कि जो भी टैक्स लग रहे थे वो सब जो है अबॉलिश करे गए, मतलब बंद कर दिए गए और एक यूनिफॉर्म सिस्टम आ गया। ठीक है, इंडिया के कलर, इंडिया के फ्लैग में ग्रीन कलर जो है बेटा हरियाली या प्रॉस्पेरिटी को रिप्रेजेंट करता है कि हम कितना समृद्ध हैं, वो चीज रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, इसके बाद है <coughs> कि उनकी जो कैंपेन्स जो थे उनको सपोर्ट किया। अब जैकोबिन्स क्लब को किसने सपोर्ट किया? फ्रेंच आर्मीज ने। फ्रेंच आर्मीज ने सपोर्ट किया और वो कहाँ कहाँ गए? अब देखो वो फ्रेंच तक नहीं रुके, वो अपनी कंट्री में नहीं रुके, वो अलग अलग जगह गए, हॉलैंड, बेल्जियम, स्विट्जरलैंड और इटली में, यहाँ तक गए वो और उन सब लोगों के दिमाग में आइडिया डाला कि भाई तुम भी आंदोलन करो, हम तो कर ही रहे हैं, तुम भी करो, तुम भी अपने राजा से मुक्ति चाहो। ठीक है, इसके बाद जो है अगला था the French army began to carry the idea of nationalism to abroad. मतलब उन्होंने बोला कि भाई हम नहीं रुकेंगे, पूरा यूरोप में हम क्या करके मानेंगे, रिवॉल्यूशन ला के मानेंगे। तभी तो हम क्या कौन सा चैप्टर पढ़ रहे हैं, the rise of nationalism in Europe. Nationalism आएगा पूरे यूरोप में आएगा, तो जो सारी शुरुआत है, जो आंधी उठी थी वो कहाँ से उठी थी, फ्रांस से। जो बेसिकली पूरी शुरुआत हुई थी इस क्लास की या फिर इस पूरे टॉपिक की यहाँ से उठी है भाई, फ्रेंच रिवोल्यूशन से। इसीलिए नाइन्थ क्लास में इंपॉर्टेंटली पढ़ाया गया और दोबारा पढ़ रहे हैं हम इस टॉपिक को। ठीक है, चलिए अब आते हैं नेपोलियन बोनापार्ट। बहुत पसंद है मुझे ये आदमी भाई, बहुत अच्छा लीडर हुआ करता था ये, काफी अच्छा लीडर था ये। मतलब इसने जो तरीका था इसका वो बहुत सही था। बाद में इसने जो भी, मतलब एक पॉइंट के बाद तो सभी बुरे लगने लगते हैं, बट जो नेपोलियन बोनापार्ट का जो लीडर, नेपोलियन बोनापार्ट जो था, उसका जो तरीका था लोगों को हैंडल करने का, जो उसने डेमोक्रेसी हटाने के बाद भी इतने अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे चेंजेस लाए थे, वो चीज अपन पढ़ेंगे इसमें। ठीक है, Napoleon Bonaparte, the rise rule of Napoleon Bonaparte कब से कब तक, 1804 से 1815 तक। 1815 के बाद ये हार गया था और एक वॉर हुआ था और उसके बाद इसे मार दिया गया था। ठीक है, तो <coughs> अब पढ़ते हैं नेपोलियन बोनापार्ट था कैसे, कौन था, कहाँ से आया, क्या था भाई। जब हम पढ़ रहे थे फ्रेंच रिवोल्यूशन, तो जब डिक्टेटरशिप मतलब क्या हुआ था, पांच मेंबर्स की एक डायरेक्टरी बनी थी बनी थी। अब उन पांचों मेंबर्स की कभी भी आपसी बात नहीं होती, आपसी बात मतलब आपसी सहमति नहीं हुआ करती थी। पांचों मेंबर्स हमेशा लड़ाई करते रहते थे कि एक पॉइंट पे कभी एग्री नहीं करते थे। तो फ्रांस का उस टाइम पे सिस्टम बहुत वीक हो गया था, इतना वीक हो गया था तो यहाँ पे जो नेपोलियन था ये मिलिट्री का लीडर हुआ करता था उस टाइम पे। तो उसने क्या करा भाई, उसने देखा कि अभी मौका है, तख्ता पलट कर देते हैं। जैसे पाकिस्तान वगैरह में होता है ना कि जनरल कमांडर होते हैं, मुशर्रफ वगैरह थे, तो उस टाइम पे वो रूल किया करते थे। कैसे बने थे वो? भाई गवर्नमेंट बहुत वीक, वीक चल रही है, मिलिट्री अपने पास है, अपन इसके लीडर है, एक काम करते हैं, चलो सारा गेम पलट देते हैं, अपन ही किंग बन जाते हैं। तो वही इसने भी किया। मिलिट्री लीडर हुआ करता था ये बंदा, इसने देखा बहुत बुरी हालत है, अभी टाइम है कि किंग बनने का टाइम आ गया। डेमोक्रेसी थी उस टाइम पे फ्रांस में जब ये बंदा ये काम कर रहा था, तो इसने डेमोक्रेसी को पूरा खत्म करके अपना राज करा। किसने किया? नेपोलियन बोनापार्ट ने। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो यार बच्चा, कोई दिक्कत नहीं, आराम से लो स्क्रीनशॉट इसका। ठीक है, <coughs> अब देखो कि he led to many successful campaigns during French Revolution wars and was able to conquer the conquer the west vast part of Europe. उसने बहुत तरह के कैंपेन्स चलाए। कैंपेन्स मतलब होता है मूवमेंट्स चलाए, आंदोलन चलाए, और क्या करा कि फ्रांस को अलग-अलग वॉर में गया और पूरे यूरोप में उसने लड़ाई करके बहुत बड़ा पार्ट जो था यूरोप का वो अपने हिस्से में ले लिया। मतलब होता है ना अपना एम्पायर, बड़ा एम्पायर बनाना, अपना एक साम्राज्य बनाना, तो वो इस बंदे ने किया था। इस बंदे ने क्या किया कि भाई उसने बहुत लड़ाइयाँ लड़वाई, दिमाग तो बहुत था इसके अंदर, बहुत दिमाग वाला ये आदमी था और लड़ाई करने में भी कभी पीछे नहीं हटा, मिलिट्री वाला आदमी था। तो भाई इसने करा कि भाई हम करेंगे, हम अपने फ्रांस का एरिया बढ़ाएँगे। तो इसने बोला फ्रांस तो रहेगा ही रहेगा, आसपास की कंट्रीज को भी इसने जीतना शुरू कर दिया। तो इसने बहुत सक्सेसफुल वॉर्स जो थे वो लड़े, बहुत से वॉर्स में ही जीता भी। इसके बाद डेमोक्रेसी इसने हटा दी, बट फिर भी लोगों ने इसे सबसे ज्यादा पसंद किया। क्यों पसंद किया? क्योंकि इसके जो सिस्टम्स थे, जो इसने सुधार लेके आए, वो, वो आज भी हम फॉलो करते हैं। बेटा क्लास चल रही है, क्लास रुकी नहीं है, आपको आप रिफ्रेश करो, आराम से आवाज आ रही होगी आपको, ठीक है। चलिए अब देखते हैं कि भाई इसके बाद इसने क्या किया। इसने बहुत सारे रिफॉर्म्स, रिफॉर्म्स मतलब होता है बेटा सुधार लेके आना, सुधार लेके आए। सुधार किसमें लेके आएगा? फ्रांस की जो सोसाइटी है, वहां का जो गवर्नमेंट है, जो भी सिस्टम है वहां का, उसके अंदर वो सुधार लेके आया। कैसे सुधार लेके आया? भाई नेपोलियन ने क्या करा, आते ही सबसे पहले तो उसने डेमोक्रेसी, जो डेमोक्रेसी क्या, लोकतंत्र, जो भी लोगों को बहुत लग रहा था कि आजादी है ये सब है, उस सबको डिस्टर्ब कर दिया। भाई नहीं है, मैं नहीं मानता इन सबको, साफ बोला मैं जो बोलूंगा वो होगा, पर मैं अच्छा ही करूंगा, ठीक है। तो उसने बोला डिस्ट्रॉय कर दिया, बट उसने एडमिनिस्ट्रेटिव फील्ड में बहुत अच्छा अच्छा काम किया। एडमिनिस्ट्रेटिव वही होता है प्रशासनिक फील्ड में, ठीक है। फिर उसके बाद उसने क्या किया, उसके जो प्रिंसिपल्स थे वो बहुत ज्यादा लॉजिकल थे और एफिशिएंट थे, बहुत ज्यादा लॉजिकली बेस्ड हुआ करते थे, ठीक है। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट जो सुधार किया था उसने, जो हमें इंपॉर्टेंट पढ़ना है, सिविल कोड 1804 का, जिसे हम कहते हैं नेपोलियनिक कोड, यही हमें इंपॉर्टेंट पढ़ना है। इस पे आपके पास क्वेश्चन आ सकता है 3 मार्क्स में, हमेशा याद रखना है क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट इसने दिया था। जो सबसे इंपॉर्टेंट इसका सुधार था वो यही था जो उसने स्टेप लिया था, नेपोलियनिक कोड, ठीक है।
इसे सिविल कोड भी कहते हैं। 1804 में इसने ये लेके आया था ये चीज, इसको the civil code of 1804 usually known as Napoleonic code. ठीक है, अब इसके फीचर्स देखते हैं, फीचर्स क्या क्या हैं इसके, क्या इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं बेटा, वो हम देखेंगे इसके अंदर। तो इस पॉइंट को अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लो या आपको जो घोट के रट के याद करना हो वैसे याद कर लो, बट हमेशा इसके फीचर्स याद रखो। नेपोलियन पे अगर नोट लिखने को आता है तो सबसे इंपॉर्टेंट ये चीज होगी। ठीक है, तो equality before the law was establish. उसने सबसे पहली बात क्या एस्टेब्लिश करी, मैंने डेमोक्रेसी हटा दी है, एक और बात है, पर लॉ आज भी सभी के लिए इक्वल रहेगा, चाहे कुछ भी हो, लॉ जो है वो सभी के लिए इक्वल रहेगा। ठीक है, इसके बाद सेकंड है federal system was abolished. Federal system क्या होता है, अब एक चीज सुनो, फेडरल ये जो टर्म है इंपॉर्टेंट है, सुन लो। फेडरल हिंदी में कहते हैं सामंतवाद। सामंतवाद का सिस्टम मतलब होता है कि एक राजा था, सपोज करो एक राजा है, उसके पास बहुत सारी जमीन है, मतलब अब एक इंडिया का एक राजा मान लो। अब उसने सोचा कि भाई इतना बड़ा एरिया मैं संभालूंगा कैसे, तो उसने कहा राजस्थान में अपने एक आदमी को दे देता हूँ, दिल्ली एक अपने एक आदमी को संभालने के लिए दे देता हूँ, गुजरात किसी और आदमी को संभालने के लिए दे देता हूँ। ठीक है, मैं क्या करूंगा, बस मैं इन तीनों से रिपोर्ट लेता रहूंगा कि यहाँ यहाँ पे क्या क्या चल रहा है। ठीक है, तो जो उस जमीन को संभाल रहा था वो फेडरल्स कहलाए गए। अब वो फेडरल्स क्या करते थे, छोटे छोटे लोगों को उधर काम करने के लिए, जमीन पे काम करने के लिए रेंट पे जमीन दिया करते थे। तो ये फेड और बहुत अत्याचार किया करते थे, उनसे रेंट लिया करते थे, टैक्स लिया करते थे, बदले में बोलते थे कि भाई तुम हमारी खातिरदारी भी करो। तो ये सारे सिस्टम उसने अबॉलिश किए, बंद कर दिए। बोला कि भाई लॉ इक्वल है और जब तक फेडरल सिस्टम नहीं हटेगा तुम लोग इक्वल कैसे आओगे, तुम लोग सब इक्वल हो। <coughs> तीसरी इसने करी right of property, right to property given. मतलब राइट टू प्रॉपर्टी मतलब आप अपनी प्रॉपर्टी रख सकते हो, अब सबका अपना प्रॉपर्टी पे राइट है और प्रॉपर्टी एक जनरेशन से अगली जनरेशन पे ट्रांसफर होगी। प्राइवेट प्रॉपर्टी बेसिकली ये जो थी वो उसने दी। ठीक है, इसके बाद चौथा पॉइंट दिया abolished all the privileges based on birth. मतलब पहले क्या होता था फ्रेंच रिवोल्यूशन में, भाई यही होता था ना कि जो जन्म से जैसा पैदा हुआ है, मतलब राजा के घर में पैदा हुआ है तो उसको सारे फैसिलिटीज मिलेंगी, उसने सब हटा दी। मतलब सुपर थर्टी का वो डायलॉग सुना है कि अब राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, तो वैसा वाला सिनेरियो रखा कि भाई जो हकदार है वही उस पोजीशन पे जाएगा, ये नहीं कि राजा का राजा का बेटा है तो अगला भी वही राजा बनेगा, जो उसका लिटरली लायक होगा, जो उसके लिए एलिजिबल होगा वही जाएगा। ठीक है, इसके बाद है serfdom and manorial dues were abolish. Serfdom होता है कि जो एग्रीकल्चर के लिए हम स्लेव लेके आते हैं, हिंदी में अपन सर्फडम को कहेंगे दास, सर्फ को कहते हैं दास, एस ई आर एफ को कहते हैं दास, और सर्फडम होता है दास। ठीक है, तो सर्फडम को जो सर्फडम मतलब दास वाला जो सिस्टम है, तुम स्लेव्स नहीं रखोगे, उसको खत्म किया। मैनोरियल ड्यूज होते हैं कि ये जो दास हुआ करते थे, जो जिनको ये जबरदस्ती दास बनाया करते थे खेती के लिए, उनसे ये क्या करा करते थे, टैक्स भी मांगा करते थे। कौन? फेडरल लोग, फेडरल सिस्टम वाले, तो वो भी खत्म कर दिए। मैनोरियल मतलब यही होता है कि जो उनसे जो टैक्स हुआ करता था बेसिकली, वो टैक्स भी हटा दिए। गिल्ड रेस्ट्रिक्शन रिमूव, गिल्ड मतलब होता है ग्रुप बनाना, गिल्ड बेसिकली होता है ग्रुप बनाना, अपना एक समूह बनाना। तो गिल्ड किसका ग्रुप हुआ करता था? जो कि आर्टिशंस हुआ करते थे उनका, आर्टिशन हो गए, छोटे पीजेंट्स हो गए, उनका जो ग्रुप हुआ करता था उसे गिल्ड कहते थे। बट राजाओं के टाइम पे इन्हें जो है अपना कोई भी ग्रुप बनाने की आजादी नहीं थी। बट जैसे ही नेपोलियन आया, नेपोलियन ने बोला कि भाई तुम अपना ग्रुप बनाओ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, तुम लोग भी इस चीज के लायक हो। आई बात समझ में? चलिए, transport and communication system were improve, बिल्कुल उसने ट्रांसपोर्टेशन और कम्युनिकेशन सिस्टम जो है वो इंप्रूव करे थे। इसके बाद जो है ये कोड कहाँ कहाँ पे लगा? डच रिपब्लिक, स्विट्जरलैंड, इटली और जर्मनी। यहाँ पे जो भी किसान थे, छोटे वर्कर्स, बिजनेसमैन, सब बहुत ही खुश थे इस उनकी नई नई न्यू फाउंड फ्रीडम, फ्रीडम होता है, नई नई जो फ्रीडम मिली हुई होती है, न्यू बॉर्न जो फ्रीडम होती है, इसलिए उनसे बहुत खुश थे। इनकॉर्पोरेट मत, इनकॉर्पोरेटेड मतलब होता है बेटा अप्लाई करना, ठीक है। अब इसके बाद है कि अब उसने और क्या क्या करा। वन मोर इंपॉर्टेंट जो लाइन है, the uniform law, standardise weight and measures and common national currency. ये चीज समझो, इंपॉर्टेंट चीज है कि भाई स्टैंडर्डाइज वेट मेजर्स क्या होंगे, जो मैं आपको समझा रही थी। एक किलो का वाट यहाँ पे भी वही रहेगा फ्रांस की एक सिटी में जो दूसरी सिटी में रहेगा। पहले क्या होता था कि गांव में अपन देखते हैं ना कि एक पत्थर के बेसिस पे तोल देते, पत्थर रख देते तराजू के ऊपर कि भाई एक साइड एक पत्थर रख दिया, बोला ये एक किलो का पत्थर है, अब आपका एक किलो की सब्जी हो गई। अब वो पत्थर इंटरनेशनल जगहों पे ले जाओ, आप अमेरिका में जाके बोलो हमारे यहाँ तो इस पत्थर से तोलते तो मानेंगे क्या? आपको ही पत्थर फेंक के मारेंगे बल, बल्कि। तो क्या होता है कि उसने भाई उस टाइम पे बोला कि हम स्टैंडर्ड सिस्टम रखेंगे, चाहे कहीं पे भी जाए, एक किलो जो हमारे देश में है, जो हमारी जगह पे है, वो पूरे वर्ल्ड में वैसा ही रहेगा। फेडरल सिस्टम, बेटा क्लास एक बार ये वाला टॉपिक खत्म कर लेते हैं, फेडरल का मतलब अच्छे से समझाऊंगी आपको, ठीक है। इसके बाद है कि कॉमन करेंसी। अब बात आई करेंसी पे। जैसे भाई एक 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 अपन वॉट की बात कर रहे थे कि किलो की बात कर रहे थे, वैसे ही करेंसी। अब यहाँ की करेंसी कुछ और है, अपन ऐसे ऐसे थोड़ी है कि अपन राजस्थान में तो उसकी करेंसी कुछ और हुई, दिल्ली गए कुछ करेंसी और हो गई, गुजरात गए कुछ और हो गई, मध्य प्रदेश गए करेंसी कुछ और हो गई। नहीं, अपने क्या चलती है, कॉमन करेंसी चलती है ना, रुपया। तो वैसे ही उसने कॉमन करेंसी रखी कि भाई हम ये कॉमन करेंसी रखेंगे ताकि कोई भी गड़बड़ ना हो, लोगों को कोई कंफ्यूजन ना हो, ऐसा ना हो कि किसी अपने ही देश में किसी के किसी करेंसी की वैल्यू ज्यादा है, किसी की करेंसी की वैल्यू कम है, ठीक है। ये सारी बात उसने करी। उसने स्मॉल स्केल गुड्स को बहुत प्रमोट किया, मतलब छोटी छोटी इंडस्ट्रीज जो होती हैं उसको काफी उसने प्रमोट किया, ठीक है। लास्ट टॉपिक है हमारा एंड ऑफ नेपोलियन। अब इतना अच्छा राजा था, लोग बहुत खुश थे, फिर भी इसे इसका एंड हुआ गया। क्यों एंड हुआ भाई इसका? सब बहुत खुश थे, इसने तो इतनी अच्छी चीजें भी करी थी, कोई तो वजह होगी जिसके जिससे इसका एंड हुआ।
एंड क्या हुआ कि बहुत सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था, उसने क्या करा, लोगों के ऊपर विजय हासिल करनी शुरू करी। उसने बोला मेरा राज्य तो ठीक है पर अब मैं दूसरी जगहों पे भी जाऊंगा। तो फ्रेंच उसने अपनी आर्मी भेजी पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड, पूरे यूरोप में उसने अपनी आर्मी भेजी। कहाँ कहाँ भेजी? Holland, Switzerland, Brussels, Mainz, Milan, Warsaw, Milan Italy में, ये सारी जगह जो थी इसके आसपास की जो जगह है, जो भी फ्रांस के आसपास की जगह है, वहां पे उसने अपनी आर्मी भेजी। आर्मी भेजने के बाद क्या करा, उसने बोला कि वहां के लोग पहले तो बहुत खुश हुए, पहले तो लोग बहुत मांगते थे, ऐसे दुआओं में मांगते थे कि भाई नेपोलियन आ जाए, नेपोलियन आ जाए। बट अब क्या हुआ, वहां के लोग बोलने लगे प्लीज चले जाओ। क्यों, क्या रीजन थे? सबसे पहली बात <coughs> कि वो फ्रांस की आर्मी को पसंद नहीं कर रहे थे। क्यों भाई, यार हम किसी भी देश में चले जाए रहेंगे तो इंडियन ही ना। तो वैसे नेपोलियन किसी भी देश के लिए कितना भी अच्छा कर ले, एट द एंड उसके लिए देश कौन सा है, फ्रांस। तो पहले उसके लिए प्रायोरिटी पे कौन आएगा, फ्रांस। तो लोगों को वो अपनापन नहीं आ पाया उससे। फिर उसने क्या करा, लोगों के लिए टैक्स इंक्रीज कर दिए। सेंसरशिप होता है, जैसे हम मूवीज देखते हैं तो हम बोलते हैं कि ये मूवी सेंसर बोर्ड से पास होकर आई है, मतलब पहले सेंसर बोर्ड देखती है, अगर उसमें कुछ ऐसा होता है जो नहीं दिखाने लायक होता वो उसे हटा देती है। तो वैसे ही उसने सेंसरशिप करी उधर उन कंट्रीज में जाके क्या बोला कि भाई हमारी मर्जी के विरुद्ध जो है कोई कुछ छाप नहीं सकता, कोई कुछ लिख नहीं सकता, ठीक है। तो वो उसने करी। उसके बाद क्या करा कि उसने वहां के जो कॉमन लोग हैं वहां पे उनमें जबरदस्ती वहां पे टैक्स क्यों बढ़ाए भाई आर्म। अब उसने बोला कि यार मेरी आर्मी लड़ेगी, अलग अलग जगहों पे जाके लड़ेगी, तो हमें पैसा चाहिए। तो उन लोगों ने क्या करा, जबरदस्ती वहां के लोगों पर अपना दबाव डाला कि तुम हमें पैसे दो ताकि हमारी आर्मी जो है पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड जाके लड़े। तो फाइनली जब लोग परेशान हो गए तो जो वाटरलू का बैटल हुआ 1815 में, उसे हराया गया वहां पर। तो ये थी आज की क्लास हमारी। चलिए क्विज खेल लेते हैं। इससे पहले क्विज का पहला सवाल है, when did the French Revolution start? French Revolution जो था वो कब शुरू हुआ, जल्दी से बताइए मुझे। इसीलिए मैंने लिखा था हाईलाइट करके कि कब जो था फ्रेंच रिवॉल्यूशन शुरू हुआ। फटाफट मुझे इसका आंसर बताइए, इजी आंसर है। चलिए आंसर वेरी गुड गुड, ठीक है बच्चों, चले अगले सवाल पे चले। चलिए अगला सवाल देखते हैं। हमारा अगला सवाल है, What emphasis on the notion of, notion of united company enjoying the equal rights in the constitution? जब फ्रेंच में रिवोल्यूशन आया तो वो किस बात पे फोकस कर रहा था कि किस तरीके से हम लोगों को एक इक्वल राइट दे सकते हैं, क्या वो टर्म्स हैं जिसकी वजह से लोगों को लगेगा कि वो इक्वल हैं, ऐसे वो शब्दों के नाम बताने हैं हमें बेसिकली, क्या वो ऐसा सिंबल है जिसकी वजह से लोगों को लगेगा कि वो लोग जो हैं वो इक्वल हैं। चलिए बताइए, फटाफट से इसका आंसर बताइए। इसका आंसर है ए। ए जो आंसर है, ए का, ए का मतलब क्या हुआ? ला पेट्री। ला पेट्री और जो ली सिटोयन होता है, ली सिटोयन ने क्या, ली सिटोयन की वजह से उन्हें लगा कि भाई ये जो, ये जो लोग हैं ये इक्वल हैं। इसके बाद फ्रेंच रेवोल्यूशन कब स्टार्ट हुआ? 1789 में स्टार्ट हुआ। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय।